गुड मॉर्निंग फर्स्ट क्लास बेटा, हम लोगों का EVS में सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो गए हैं। एक बस ये फर्स्ट चैप्टर था जो कि इंट्रोडक्शन चैप्टर था, तो इसको भी मैं आपको इस वीडियो में समझा देती हूँ कि आपको कैसे कैसे करना है। तो जैसे जैसे मैं आपको इस वीडियो में बता रही हूँ वैसे वैसे आपको इसके आंसर्स लिख कर और इसको कंप्लीट कर देना है, ठीक है। आप चाहें तो इसको सिर्फ बुक में ही कर लेना, या आपको नोटबुक में करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखो, इसमें आपको Myself यानी अपने बारे में बताना है, ठीक है। इसमें आप पूरा क्या बताएंगे, अपने बारे में बताएंगे। तो देखो, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर क्या करना है, अपनी एक फ़ोटो पेस्ट करनी है, ठीक है। यहाँ पर अपनी एक फ़ोटो चिपकानी है, ठीक है। उसके बाद आप ये अपने बारे में लाइंस लिखेंगे। जैसे फर्स्ट है my name is dash, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, अपना नाम लिख देंगे, ठीक है, कि आपका नाम क्या है। फिर सेकंड है I am dash years old, आप कितने साल के हैं वो आप यहाँ पर लिखेंगे कि आप कितने साल के हैं। थर्ड है I study in class dash, अब आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं वो आप लिखेंगे। तो आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं, I study in class first, ठीक है, आप फर्स्ट क्लास में पढ़ते हैं। The name of my school is, मेरे स्कूल का नाम है, तो आपके स्कूल का नाम क्या है, आपके स्कूल का नाम है Rajasthan childrens academy, ठीक है। तो यहाँ आपने अपने स्कूल का नाम लिख दिया। फिर है my mother's name is, तो अब आपकी मम्मी का नाम जो भी है वो आप यहाँ लिखेंगे। My father's name is, आपके पापा का जो नाम है वो आप यहाँ लिखेंगे। अब मम्मी के नाम के आगे आप लगाएंगे मिसेस और पापा के नाम के आगे आप लगाएंगे मिस्टर। I live in, आप कहाँ रहते हो, तो आप जयपुर में रहते हो, तो आप ये लिखोगे I live in Jaipur, ठीक है। फिर my birthday is on, अब आपका बर्थडे जब भी आता है आप अपना यहाँ पर बर्थडे लिख देंगे, ठीक है। फिर देखिए आपको और क्या करना है, यहाँ पर देखो look at the picture, circle the things that you like to do. अब आप ये पिक्चर देखोगे, ठीक है, यहाँ बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर किससे खेल रहे हैं, यहाँ तो देखो फुटबॉल से खेल रहे हैं, यहाँ पर किससे खेल रहे हैं, ये लोग मिट्टी से खेल रहे हैं, यहाँ पर गाना गा रहे हैं, यहाँ पर होमवर्क कर रहे हैं, यहाँ पर कॉमिक्स पढ़ रहे हैं, यहाँ पर पेंटिंग कर रहे हैं, यहाँ पर स्कूल जा रहे हैं और यहाँ पर बोट चला रहे हैं। तो आपको इनमें से जो भी काम पसंद है उसको आप क्या करोगे, सर्कल कर दोगे, ठीक है। जैसे मान लो कि आपको होमवर्क करना अच्छा लगता है तो आप होमवर्क करने को क्या कर दोगे, सर्कल कर दोगे। ऐसे ही आपको जो भी चीज़ अच्छी लगती है करनी उसको आप सर्कल कर देना, ठीक है। फिर देखो डिस्क्राइबिंग Myself, अब इसमें आप अपने बारे में और बताओगे। The colour of my hair is, आपके बालों का कलर क्या है, ठीक है, वो आप यहाँ पे लिख देंगे कि आपके बाल ब्लैक कलर के हैं या ब्राउन कलर के हैं, तो वो आप यहाँ पर लिख देंगे। I have long या शॉर्ट हेयर, आपके लंबे बाल हैं या छोटे बाल हैं, तो आप बच्चे हो, आपके बाल शॉर्ट होंगे, तो आप यहाँ पर शॉर्ट हेयर लिख दोगे।
My eyes are dash in colour. अब आपके आँखों का कलर क्या है? आपके आँखों का कलर ब्लैक है या ब्राउन है, वो आप यहाँ पर लिख दोगे, ठीक है। फिर यहाँ देखो आप क्या करोगे, ड्रॉ और paste a picture of your favourite spot in the space below. अब यहाँ पर जो आपको जगह दी गई है ना, इस जगह पे आप या तो जो भी आपको गेम पसंद है ना खेलना, वो या तो बना सकते हो या उसकी फ़ोटो यहाँ पर आप चिपका सकते हो, ठीक है। फिर देखो माय फेवरेट स्पॉट इज़, यानी कि आपको सबसे अच्छा गेम कौन सा लगता है। तो मान लो कि आपको सबसे अच्छा गेम क्या लगता है, क्रिकेट लगता है, तो आप यहाँ क्या लिख दोगे, क्रिकेट लिख दोगे। अगर आपको फुटबॉल पसंद है तो फुटबॉल लिख दो, आपको जो भी गेम पसंद है उसका नाम आप यहाँ लिख दोगे। माय फेवरेट फ्रूट इज़, आपका सबसे पसंदीदा फ्रूट यानी कि फल कौन सा है, तो मान लो कि मैंगो है, तो आप यहाँ लिख दोगे mango. My favourite colour is, आपका फेवरेट कलर कौन सा है, तो मान लो कि आपका फेवरेट कलर पिंक है या रेड है, जो भी कलर आपको पसंद है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। माय फेवरेट सब्जेक्ट इज़, आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, तो मान लो कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट EVS है। अगर आपका कुछ और है तो आप कुछ और भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि ये लिखेंगे। माय बेस्ट फ्रेंड इज़, तो आपके बेस्ट फ्रेंड का जो नाम है वो आप यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। फिर आप यहाँ पर लिखेंगे माय बेस्ट फ्रेंड्स फेवरेट। अब आपने अपने बारे में तो बता दिया, अब आप अपने बेस्ट फ्रेंड के बारे में बताओगे कि उसको सब, सबसे अच्छा स्पोर्ट कौन सा लगता है, उसको सबसे अच्छा फ्रूट कौन सा लगता है, उसका बेस्ट, उसका फेवरेट कलर कौन सा है, उसका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है और उसका फेवरेट खाना कौन सा है, ठीक है। ये आप इसमें लिखोगे। तो जैसे मान लो कि आपने लिखा कि उसका फेवरेट स्पॉट कौन सा है, मान लो कि उसको फुटबॉल पसंद है आपके दोस्त को। अगर कोई और गेम पसंद हो तो आप वो लिख देना। उसका फेवरेट फ्रूट कौन सा है, तो आप मान लो कि उसका फेवरेट फ्रूट है, मान लो उसका फेवरेट फ्रूट है स्ट्रॉबेरी, ठीक है, तो आप यहाँ लिख दोगे स्ट्रॉबेरी। ग्रेप्स पसंद हो या ऑरेंज पसंद हो तो आप वो लिख देना। उसका फेवरेट कलर कौन सा है, तो मान लो उसका फेवरेट कलर कौन सा है, रेड है। सब्जेक्ट इज, उसका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, तो मान लो उसका भी फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, EVS है। जो भी आपके बेस्ट फ्रेंड का फेवरेट सब्जेक्ट हो वो आप यहाँ पर लिखोगे। उसका फेवरेट फूड कौन सा है, सबसे अच्छा खाना है उस, उसको क्या लगता है, तो आप लिख दो जैसे मान लो छोले भटूरे, ठीक है। कुछ और पसंद हो आपके दोस्त को तो आप वो लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं जो मैंने लिखा है वही आप लिखो, आप अपनी मर्जी से भी लिख सकते हो, है ना। फिर देखो अब यहाँ पर है filling the blank. My name is, again आप यहाँ पर अपना नाम लिखोगे। माय फादर्स नेम इज़, तो आप यहाँ पर अपने पापा का नाम लिखोगे। I am dash years old, आप जितने साल के हो वो आप यहाँ लिखोगे। आई स्टडी इन क्लास, मैं कौन से क्लास में पढ़ता हूँ, क्लास फर्स्ट में पढ़ता हूँ। मेरे स्कूल का नाम क्या है, Rajasthan childrens academy, ये आपके स्कूल का नाम हो गया, ठीक है। अब देखो, colour in green what you can do on your own. अब इसमें से जो भी काम आप खुद से कर सकते हैं उसमें आप ग्रीन कलर कर दो। जैसे कि मान लो कॉम your hair, आप अपने बाल खुद से बना सकते हो तो आप इसको ग्रीन कलर कर दो। टेक your bath, अगर आप नहाते खुद से हो तो आप इसको ग्रीन कर दो। पैक योर स्कूल बैग, अगर आप अपना स्कूल बैग खुद से पैक करते हो तो आप इसको ग्रीन कर दो। वियर योर यूनिफॉर्म, अगर आप अपना यूनिफॉर्म खुद पहनते हो तो आप इसको ग्रीन कर दो। पैक योर टिफ़िन, अगर आप अपना टिफ़िन खुद पैक करते हो तो आप इसको ग्रीन कर दो। इनमें से जो भी काम आप खुद से करते हो उसको आपको ग्रीन कलर में कलर करना है, ठीक है। और अगर नहीं करते हो तो मत करना। Draw pictures of two things that you like and two things that you dislike. अब आपको यहाँ पर पिक्चर बनानी है दो ऐसी चीज़ों का जो आपको पसंद हो। I like मतलब जो मुझे पसंद है, I dislike मतलब जो मुझे पसंद नहीं है। तो दो पिक्चर आपको इसमें बनानी है जो आपको पसंद हो, और यहाँ पर दो पिक्चर बनानी है जो आपको पसंद नहीं है, ठीक है। तो इस तरह यह हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। ये एक चैप्टर था हमारा जो रिमेनिंग था, तो ये चैप्टर आप कंप्लीट कर लेंगे। ये चैप्टर पूरा आपके बारे में है ना, तो आपको अपने बारे में लिखना है, आपका नाम, आप कितने साल के हो, आपके मम्मी का नाम, आपके पापा का नाम, आपका बर्थडे कब आता है, आपके दोस्त का, आपके दोस्त को क्या-क्या पसंद है, वो सब। तो ये सब आप खुद से करेंगे, ठीक है। अपने पेरेंट्स की हेल्प ले लेना और इसको कंप्लीट कर लेना। यहाँ पर एक पिक्चर पोस्ट कर लेना, अपनी, अपनी एक फ़ोटो पोस्ट, अ, पेस्ट कर देना, ठीक है। तो इस तरह हमारे पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया। अगर फिर भी आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझसे आप पूछ सकते हैं EVS की लाइव क्लास में। मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care, do complete your homework.